Hello children, Kusum MQ online class में आपका स्वागत है, प्यारे बच्चों, आज हम 4th class की English का Lesson 6, Living in a Beautiful World में आने वाले comprehensive part को समझेंगे और इसमें दिये गई questions के answer लिखना भी सीखेंगे, वीडियो को सभी बच्चे सुरू से लेकर रण तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं, तो मेरे चैनल Online Study Hub को सब्सक्राइब भी करें, और साथ में दी बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करना ना भूले Let's start, comprehensive part First question देखें, यहाँ पर दे रखा है Write T for true and F for false In the boxes given in front of each statements इसमें कहा है कि नीचे जो भी statements यहाँ पर दे रखी है उनके सामने एक box दे रखा है और उस box में अगर statement true है तो T लिखे अगर statement false है तो F लिखे यानि कि अगर बच्छो statement गलत है तो हमें F लिखना है और अगर statement सही है तो हमें T लिखना है First statement देखते है People throw even useful things outside लोग बाहर useful things यानि उनके जो use करने वाली चीजे है वो भी बाहर फैकते हैं फैकते हैं क्या? No तो यहाँ पर आएगा false का F लिखेंगे है Second statement is The heaps of garbage look ugly and unpleasant कि जो कूडे करकट का धेर है वो भद्दा और गंदा लगता है है ना? बदा दीखता है ना वो? Yes तो यह सही है इसलिए हम इसको लिखेंगे टी Next है Puddles of dirty water are the favorite place of mosquitoes कि जो गंदे पानी के जो गड़े हैं वो mosquito के favorite places होते हैं उनके मन पसंद जगहें होती है ऐसा है क्या बच्चो? हाँ Yes तो इसको हम यहाँ पर लिखेंगे True Trash from local areas is loaded into garbage trucks जो local areas का जो trash है कूडा कच्रा है उसको garbage trucks में लोड किया जाता है Yes यह भी true है तो हम यहाँ पर इसको टी लिखेंगे A clean and beautiful place gives pleasure to everyone एक साफ और सुंदर place स्थान जो है हरे को खुशी देता है Yes, of course बच्चो अगर कोई भी साफ सुथरी जगे हैं तो वो सभी उसको पसंद करते हैं और सभी को इसे देखकर खुशी होती है तो यहाँ पर यह हमारा सही है इसलिए हम true के लिए टी लिखेंगे Second question दे रखा है कि answer the following questions नीचे दिये गए questions के answer दे तो यहाँ पर देखो First question है हमारा list Some of the things people should throw into dust bean उन चीजों की हमें list बनानी है लोग जिसको dust bean में जिनें फेकना चाहिए कौन-कौन सी चीजों को फेकना चाहिए तो इसका answer देखिए आएगा waste papers, plastic bottles, empty packets, wrappers, etc Second question है How do the drains get chocked? Drain's जो है वो chock कैसे हो जाते हैं? Drain's का मतलब है नदी नाले जो है यानि कि नालिया जो हो चौक-चौक का मतलब होता है रुखना वो क्यों रुख जाती है या बंद हो जाती है कैसे? How? How लिख रखा है इसने कि नालिया जो है वो कैसे बंद हो जाती है? तो इसका answer आएगा Drain's get chalked by the plastic waste wrappers and poly bags यानि कि जो ड्रेंस है नालिया है वो प्लास्टिक का जो waste होता है या फिर wrappers आ जाते हैं या पॉलथीन की जो थेलिया है उनसे रुख जाती है अब next question है Where do the workers put the trash from the dust beans? Workers dust beans से trash को, kachray को कहां डालते हैं? Dust bean का जो kachra है वो उससे कहां पर डालते हैं workers उससे ले जाकर पता है? हाँ, answer आएगा The workers put the trash into large containers and dumped it in open places to landfill sites outside the city यानि की जो workers है वो kachray को बड़े बड़े containers में डालते हैं और इसे सहर के बाहर ले जाकर किसी open area में उसको डाल देते हैं अब यहाँ पर देखो, next question है How will our cities and villages become beautiful? हमारे जो सहर है या गाउं है वो सुन्दर कैसे बनेंगे? कैसे बनेंगे? Our cities and villages will become beautiful if we learn to recycle the waste materials हमारे सहर और गाउं सुन्दर बनेंगे यदि हम waste material को recycle करना सीख जाएं यानि इसका पूर्ण चक्रन करना सीख जाएं Next question है कि How do we keep animals away from the garbage? हम animals को कूडे कचरे से दूर कैसे रख सकते हैं? कैसे रखते हैं बताओ? We keep animals away from garbage by spreading a layer of dirt or soil on the garbage हम animals को कूडे कचरे से दूर कैसे रखते हैं पता है? हम क्या करते हैं? कि जो garbage है, कूडा कचरा है उसके उपर एक मिट्टी की layer फैला कर animals को कचरे से दूर रखते हैं उसके उपर dirt की यानि की soil की एक layer चड़ा देते हैं तो garbage उनको दीखता नहीं है तो फिर animals उनमें मूँ ही नहीं मारेंगे उनको नहीं खाएंगे, है ना? अब यहां है आगे vocabulary part अब यह कहता है बच्चो कि नीचे जो box दे रखा है उसमें pairs of words दे रखे हैं यानि कि शब्दों का जो है pair दे रखा है और आप उनमें से एक noun है और एक adjective है तो देखे एक बार जैसे brave, bravery brave क्या है? बहादूर, बहादूर होना यह जो है adjective है और bravery जो है वो noun है brave यानि कि बहादूर और bravery का मतलब है बहादूरी से अब इसी तरह से है deep, depth sweet, sweetness white, whitish cool, coolness soft, softness beautiful, beauty dark, darkness तो देखो, आपने देखा ना यह noun और adjective के pairs दे रखे हैं अब यह कहता है कि now complete the following sentences by using correct words given in the boxes अब अब यह कहता है कि जो नीचे कुछ sentences दिये गई हैं और आपको जो ऊपर ये boxes में जो words दे रखे हैं उनमें से correct words को use करके इन नीचे दिये गई sentences को complete करना है यहाँ पर देखो the weather is dash today तो पहले तो बच्चो आप ये ध्यान से समझो कि noun क्या होता है और adjective क्या होता है noun का मतलब है कि संग्या noun जो है वो एक naming word है यानि कि जो भी इस धर्ती पर जो भी चीजें है कोई भी व्यक्ति हो यानि person, place और thing इसके नाम को जो है वो noun कहा जाता है it means noun is a name of person, place and thing और adjective क्या होता है adjective होता है जो adjective is a word which qualified noun और pronoun जो noun और pronoun को qualify करता है यानि कि noun है जो noun है या pronoun है उनकी विशेस्ता बताता है वो होता adjective यहाँ पर देखो the weather is just today यहाँ ऐसे था तो उपर दे रखा है cool भी है और coolness भी है तो यहाँ पर weather की qualify जो है उसको विशेस्ता बतानी है weather कैसा है weather weather cool है मोसम की विशेस्ता बताई गई है यहाँ कि मोसम जो है वो ठंडा है आज मोसम ठंडा है तो cool आएगा these mangoes are very dash यानि कि sweet है या sweetness है उपर sweet और sweetness दे रखा है है ना तो mango की जो है quality बताईगी है mango कैसे है यह mango sweet है बहुत sweet है बहुत मीठे है the milk is white या white is milk जो है white यहाँ पर आएगा दूद कैसा होता है दूद की quality बताई गई है दूद सफेद होता है तो the milk is white इसी तरह से है our soldiers are very brave हमारे soldiers बहुत brave है बहादूर है soldiers की quality बताई गई है brave the night is very dark रात अंधेरी है यह रात की quality बताई गई है night की this river is deep यह नदी कहरी है deep or depth दो बड़ थे है न these kittens are beautiful एक beautiful है एक beauty है तो यहाँ पर beautiful आएगा kittens की जो है वो quality बताई गई है कि kittens कैसे है यह kittens जो है वो beautiful है सुन्दर है my pillow is very soft pillow की quality बताई गई है pillow कैसे है मेरे pillow बहुत soft है अब आगे है pick out the describing words यानि adjective adjective जो होता है बच्चों उसको describing word बोलते है adjective का मतलब है कि जो भी noun और pronoun को qualify करता है उसकी विशेष्था बताता है यानि जो संग्या और सरुनाम की विशेष्था बताने वाले श्यवद होते है उन्हें विशेष्ण कहा जाता है और इंगलिस में इसको कहते है adjective ये कहता है कि टेक्ट से अपनी बुक से आपको describing words चाटने है और उनको यहाँ नीचे दियेगे box में लिखना है तो देखिए इसमें मैंने कुछ words चाटने हैं जैसे एक है अगली और यहाँ पर अब इसके बाद next है जैसे की है small अब हम लिखेंगे bad एक है जैसे की dirty और है filthy और clean beautiful और hues आप भी बच्चो अपने text से जो है आपको भी अपने नए-नए describing words जो है वो pick out करने हैं और यहाँ पर उनको लिखना है अब है find in the grid the words given in the box and circle them one has been done for you अब यह यहाँ पर कहता है की box में दिये गए words जो है वो आपको grid में ढूनने हैं उनको circle करना यह देखो यह box दे रखा है और यहाँ यह आगे कहता है की एक आपको करके भी दिखाया गया है यह देखें इस तरह से circle करना है foil foil ढूनना है यहाँ पर हमें की foil कहाँ है तो यह देखो यह रहा foil है ना और इसको हमें इस तरह से circle कर देना है अब जैसे की है landfill अब इसमें landfill ढूनो बच्चो कहाँ पर है landfill ढूनने में मेरी help करो यह यह रहा landfill यह देखिए आपको correct spelling भी देखनी है बच्चो अब है जैसे की dump अब dump कहाँ पर है यहाँ पर अब dump ढूनो यह रहा यह देखिए d-u-m-p dump अब है furnace और furnace कहाँ पर है देखो एक बार शाबास जुणवाओ है मुझे बताओ कहाँ पर है यह रहा यह देखो है न अब इसी तरह ऐसे है incinerator incinerator अब इसको देखेंगे incinerator कहाँ पर है यहाँ पर देखो ढूंदो यह रहा है है ना और यह तो नीचे तक है यह देखें इंसाइन रिजर हो गया यह तो अब आगे है गार्बेज अब गार्बेज देखेंगे कहाँ पर है अब नैक्स्ट देखो है प्लास्टीक और प्लास्टीक कहा पर है यहां यह रहा प्लास्टिक आपको भी बहुत कियरफुल ली जो है यह अच्छी तरह से देखना है आगे हैं ट्रैस अब ट्रैस को ढूंडवाओ यह रहा ट्रैस अब इसी तरह से एक रहता है पेपर और पेपर यह इसने खुद ही कर रखा है तो यह सारे वर्स जो है वो हमने ठूंड दिये हैं यहाँ पर देखें थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा था क्या आपको यहाँ पर देखो ठीक है इस तरह से आगे इसने दिया है letters of some words are in jumbled form कुछ words के letters जो है jumbled form में है rearrange them to make meaningful words उनके meaningful words बनाने के लिए उनको rearrange करना है and match them with the correct pictures और correct pictures के साथ में match भी करना है one has been done for you एक आपको करके दिखाया गया है जैसे यहाँ पर देखो यह जो है उल्टे सिधे अक्सर यह letters जो है वो दे रखे हैं jumbled form में है उन्हें हमें ठीक rearrange करना है देखो इसने rearrange कर दिया यह bottles बन गया और यहाँ पर इसको match भी कर दिया यह bottles अब यह देखो यह क्या बनेगा यह बनेगा foil f o i l foil और foil कहाँ पर है इसमें यह नीचे है foil है ना यहाँ देखो यह foil यह क्या है यह है recycle और क्या spelling होगी r e c y c l e recycle और recycle कहाँ पर क्या गया है यह देखिए यह यहाँ पर जो है वो recycle करके दिखाया गया है यह है garbage truck और इसकी क्या spelling आएगी g a r b a g e garbage और यहाँ पर आएगा truck t r u c k garbage truck कहाँ पर है इसमें garbage truck ढूंडो यह रहा है ना अब इसको हम ऐसे match करेंगे यह है बच्चु dust bean यह dust bean बनेगा d u s t b i n dust bean और dust bean कहाँ है यह रहा dust bean यह देखिए यह क्या है बताओ यह है furnace f u r n a c e furnace furnace क्या होती है पता है furnace होती है भठिया और भठि कहाँ पर है यह रही तो यह हमने match कर दिये है अब आगे दिया है इसने कि look at the pictures of different types of waste given below match them with the correct dust beans वह कहता है कि यहाँ जो नीचे जो है वो अलग-अलग परकार के waste की pictures दिखाए गई है उनके pictures को देखो और उनके dust bean में correct dust bean में उनको match करो यहाँ पर देखो यह glass दे रखा है न तो glass जो है वो हम इनमें dust bean में ही डालेंगे अब है vegetables and fruits pills यहाँ देखो यह vegetables और fruits के जो है वो पील्स है छिलके हैं इनके छिलकों को हम bio यह kitchen waste में ही डालना चाहिए उसके dust bean में ही डालना चाहिए आगे है plastic bottles देखो plastic bottles है यह plastic waste डालने का dust bean है तो इसमें हमें plastic waste जो है इस dust bean में ही हमें इन plastic bottles को डालना चाहिए तो ओके बच्चो हम फिर मिलेंगे इसी chapter के grammar part के साथ तब तक के लिए बाई बच्चो झालना चाहिए